प्रित पाल सिंग के पास मिलने के लिए गए थे पीजी आई में तो हमारे बलदेव सिंग सिर्सा की डूटी लगी थी बहुत मेहनत की उन्होंने इन्होंने रिट डाली कोई भी सरकार ने हमारी सुनी नी जब हाई कोट का वहां निर्देश गिया भी इसको ट्रांसपर कीजि पीजी आई रोतक से चंडीगड तब वो गए और इतने डरे हुए थे उनके घर परवार के आदमी भी जब सिर्सा साब लाइब होके बात बोलते थे तो वहां के पुल्स करमी धमकी देते से उनके परवार को भी इनको लाइब होने से रोकिए आपके लड़के की लाइब चले जाएगी परचा हो जाएगा ये वगेरा और जो मुझे प्रितपाल सिंग जी ने बताया पीच चाओदा आदमी जब मुझे खनौरी बार्डर से उठाया तो चाओदा आदमी घंटों तक मुझे पीटते रहे और मेरे सर पर दो डंडे तोड़े गे उनकी मैं देख र आला होगा रसी डाली जो भी होगा तो इस तरह से भी बोल ओ उसकी आवाज बहुत कम निकलती है लेकिन अब स्थिर है उनका स्वास्त जो हमने पता तो ये बरबरता पूर्ण जो कायरता पूर्ण कारवई जो किसानों के उपर केंदर सरकार ने की है हर्याना सरकार ने की है ये पूरा देश और दुनिया देख रही है हमारा लगातार दबाव उनके उपर बढ़ रहा है अब भार सरकार बताए पि जब टिक्री बार्डर आपने वहां पर दिवार उसारी थी या सिंगु पर उसारी थी या गाजी पर पर तब क्या आपकी सोच थी अब आप वो बार् भूले मानिये प्रधान मंत्री जी तब क्या निर्ने था अब क्या आप तब उचित थें या अब उचित हैं आप कंफ्यूजिंग में हैं तो हम तो कहते हैं और आज पंजाब हर्याना में बहुत सारी जगों में इंटरनेट की स्वाइब बहाल कर दीगे अच्छी बात है ह उन सभी अधिकारियों को किटहरे में लेके आएं थी क्या तब सुनिच्चित होगा भारत का लोगतंतर जिंदा है तो मैं